नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे हम सभी को जो बच्चे हैं, मतलब जो भी आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चे हैं, उन सभी बच्चों को अब पंद्रह सौ रुपये प्रति माह करके अब डायरेक्ट उनके अकाउंट में पैसा आने वाला है। अब जो पैसा था जो कि टीएचआर माध्यम से आने वाला था, वह जल्द ही सरकार इसको अब ऑनलाइन आवेदन के थ्रू और ऑनलाइन माध्यम के थ्रू देने वाली है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग पूरे चीज़ को ध्यान से देखेंगे, पूरी खबर को ध्यान से देखेंगे कि क्या ये सही भी है या नहीं है और क्या सच में सरकार इस पे कुछ महत्वपूर्ण रूल या कुछ नियम लाने वाली है। इस चीज़ को पूरा अच्छे तरीके से हम लोग देखने वाले हैं और कैसे अगर ये होता भी है तो हम लोग कैसे इसका लाभ ले सकते हैं, कौन से वेबसाइट पे जाना है और कैसे आवेदन करना है, मैं आपको सारी इन्फॉर्मेटिव बातें इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिए और अन्य बहनों तक भी ये खबर पहुँचाइए ताकि उनको भी पता चले कि अब एक से लेकर छः साल के बच्चे, यहाँ पे दस साल लिखा हुआ है, दस साल तक के तो नहीं, लेकिन एक से लेकर जो छः साल तक के बच्चे हैं उनको प्रति माह मतलब पंद्रह सौ सौ रुपये जो है वो डायरेक्ट उनके अब खाते में भेज दिए जाएंगे जो आंगनबाड़ी केंद्रों के थ्रू मिलते थे। तो आप यहाँ पे ध्यानपूर्वक देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है एक से लेकर छः साल, दस साल तक का नहीं, दस साल जो ऊपर लिखा हुआ है वो गलत है। यहाँ से एक से लेकर छः साल तक के बच्चों को हर महीने पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे। यहाँ पे एक शीर्षक दिया हुआ है इस वेबसाइट पे, इसमें लिखा हुआ है यह योजना बिहार राज्य में चल रही है जिसकी शुरुआत माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने की थी। अब जो बच्चों को पैसा लेने वाला जो स्कीम है ये बिहार राज्य में ही अभी है और अभी बिहार राज्य के लिए ही लागू है, बाद में हो सके बाकी स्टेटों में इस चीज़ की कर दी जाए। इस योजना में, इस योजना का लाभ छः साल तक के बच्चों के साथ साथ गर्भवती महिलाओं को भी मिलता है। तो बच्चों के साथ साथ इस योजना का जो लाभ है वो गर्भवती महिलाओं को भी मिलता है, जैसा कि आप सभी को पता है। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है, जैसा कि हम जानते हैं कि पिछले साल कोरोना महामारी के कारण देश में हर जगह लॉकडाउन लगा हुआ था। अब आप लोगों को पता ही था कि अगले साल कोरोना आया था और कोरोना के चलते कितने मतलब हालात ख़राब थे, आंगनबाड़ी केंद्र बंद थी, सारे स्कूल कॉलेज सब कुछ बंद था यहाँ पे। तो उसी बारे में यहाँ बताया जा रहा है कि जैसा कि हम जानते हैं कि पिछले साल कोरोना महामारी की वजह से लॉकडाउन लगा हुआ था, देश में ना तो स्कूल खुल पाए और ना ही आंगनबाड़ी केंद्र, और इसी के कारण सभी लाभुक योजना से वंचित रह गए। ICDS anganwadi ऑनलाइन ये जो योजना है, इस योजना से सभी जो लाभुक है वो वंचित रह गए, मतलब बचे गए। इसी को ध्यान में रखते हुए सरकार ने लाभार्थियों को सुविधा प्रदान करने के लिए सभी लाभार्थियों के बैंक खातों में सूखा राशन और पका हुआ भोजन के बदले पैसा देना शुरू कर दिया है। अब आप एक ही देखिए, जो टीएचआर जो भी मिलता था यहाँ पे सेविकाओं को, उसको बहुत जल्दी यहाँ पे समाप्त करने की बात भी की जा रही है कि जो भी आप लोग का गर्म पका भोजन है शायद वो से तो चालू रहे, लेकिन जो सूखा राशन है, सूखा राशन को यहाँ पे डायरेक्ट पैसा अब भेज दिया जाएगा। इसके लिए अब ऑनलाइन आवेदन भी शुरू हो चुका है और ऑनलाइन आवेदन के तहत ही उन लोगों को जो भी उनके अकाउंट है, जो भी लाभार्थी के अकाउंट है, उसमें हर महीने पंद्रह सौ रुपये प्रति माह मतलब करके सरकार देने वाली है।
नीचे लिखा हुआ है यह राशि कुल पंद्रह सौ रुपये है जो सभी लाभार्थियों के बैंक खातों के माध्यम से प्राप्त होंगी। अब ये जो राशि है ये पंद्रह सौ रुपये मैंने आप लोगों को पहले से बता दिया है। यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये की राशि हर एक लाभार्थी को बैंक खातों के माध्यम से प्राप्त होगी। अब सबसे पहले ये देख लेते हैं कि इनका ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है। अगर इनका ऑनलाइन आवेदन होता है तो हम लोग इसका ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे। तो आंगनबाड़ी लाभार्थी अप्लाई के लिए सबसे पहले जो जो कि गवर्नमेंट का आंगन ए डब्ल्यू सी का जो वेबसाइट है, आप लोग को उस पर जाना है, आंगनबाड़ी वेबसाइट पे जाना है। आंगनबाड़ी वेबसाइट पे जाने के बाद जो भी पंजीकृत लाभार्थी होंगे, जिनका पंजीकरण हुआ है, सिर्फ उन्हीं को जो पैसा है वो आने वाला है। तो जो भी पंजीकृत लाभार्थी हैं वहाँ पे ये सीधे यहाँ पे वहाँ पे एक लिंक दिया होगा, उस पर आप लोग क्लिक करना है और उस लिंक पे क्लिक कर लेने के बाद यहाँ पे अगले पेज पे चले जाना है। और जब आप अगले पेज पे चले आइएगा तो आप लोगों को यहाँ पे उसके सामने एक आवेदन पत्र खुलेगा। अब उस आवेदन पत्र में आप लोग ध्यान से देखिए क्या क्या आपको भरना है। तो आवेदन पत्र में जो भी चीज़ आपसे पूछा गया है, जैसे पूछा जाएगा आपका नाम, पता, जो लाभार्थी हैं लाभार्थी के माता पिता, साथ ही लाभार्थी की उम्र और लाभार्थी किस जगह से बिलोंग करता है, ये सब कुछ। ऐसे तो यहाँ पे लाभार्थियों का उसमें रजिस्ट्रेशन पहले से हुआ है, लेकिन आप लोगों को फिर भी वहाँ पे उस आवेदन में सब कुछ वहाँ पे आप लोगों को डालना है। वही भी यहाँ पे लिखा हुआ है, आवेदन पत्र में पूछी गई सभी जानकारी ध्यानपूर्वक भरें। जानकारी भरने के बाद रजिस्टर विकल्प पर क्लिक करें। उसके बाद आप लोगों को रजिस्टर कर देना है, मतलब आपने लाभार्थी का सारा डाटा डाल दिया। डाटा डालने के बाद आप लोग को रजिस्टर कर लेना है और रजिस्टर करने के बाद आप लोग का जो भी है लाभार्थी का योजना, उस योजना के तहत आप लोग उसका पंजीकरण सफलतापूर्वक पूरा कर लीजिएगा। तो ये थी आज की इस वीडियो। आज की इस वीडियो में हमने जाना है कि अप्रैल दो हज़ार तीस, तेईस तक, चौबीस तक, सॉरी, अप्रैल 2024 तक ये हो सके कि सारे आंगनबाड़ी जो केंद्र हैं उसमें आप लोग जो भी लाभार्थी हैं उनका कम से कम टी एच आर वाला जो है, जो टेक होम राशन वाला है, वह अब वितरित ना करके सीधे यहाँ पे सरकार द्वारा उनके खाते में पैसा दे दिया जाए। हालांकि गर्म पका भोजन पे इस पे स्पष्टीकरण नहीं किया गया है, लेकिन आप लोग टी एच आर के लिए ये हो सकता है कि यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये डायरेक्ट सीधे खाता में डाल दिया जाए। कभी-कभी गर्म पका भोजन भी इसका भी सरकार फैसला ले सकती है, लेकिन अभी सिर्फ टी एच आर के लिए यहाँ पे इस बातों को कही गई है। उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। लाइक कर दीजिएगा और अन्य वालों तक ये वीडियो जरूर से पहुँचा दीजिएगा।